नमस्कार, जैहीन, जैभारत स्वावत है आप सभी का साईनिक मेल्फेर रिसर्च में आजकी इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे डिजियर के द्वारा निकालेगा अलेकलेश वेकेंशी के लिए कहाँ कहाँ से वेकेंशी है किस कीस जगह से है और क्या-क्या वेकेंसी आये डिटेल्स में देखते हैं सबसे पहला जो वेकेंसी निकल के आया है वह है अमूल लेरी के लिए और यह है अमूल लेरी का फ्रेंचाइजी के लिए है और यह पूर्पूर सैनिंगों के लिए है नेम आफ फ्रेंचाइजी अमूल मिल्क बूद के फंक्षन इसमें होगा उत्पूर सैनिक इसमें अमूल प्रडक्स सेल कर सकते हैं और एरिया होगा दिल्ली एरिया में इसमें है, कौन-कौन से एरिया है मंदावाली 1 मंदावाली 2 नंदनगरी, बसंत विहार विलेज वाटर टाइंक्स और पुस्त विहार सेक्टर 3 इन्वेस्टमेंट इसमें लगवग 2-3 लाग भाई लाग इसमें सेक्रिटी रिपोजिट होगा, एडिशनल एक्सपेंसें 50,000 और एक्सपेक्टेट इंकम पर मंथ यह एक प्रोजेक्टेड इंकम है इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं इससे कम भी हो सकता है 30,000 से 45,000 पर मंथ इसमें मुद्पूर से नहीं कमा सकते हैं इंकम कर सकते हैं लाज्ट डेट अप्लाई करने का है 16 तॉप जून यानि 16 जून लाज्ट डेट है और साइन करके DGR को सेंट करना है यह एड्रेस है यह टेलिफोन नंबर है ज्यादा जनकारी के लिए आप संपर्थ कर सकते हैं इसका PDF आपको हमारे डेस्क्रिप्शन बॉक्स के टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगा वहाँ से आप इसको डाउलोड कर सकते हैं अगर वैकेंसी है भूद्पूल सैनिकों के लिए DFCCIL DFCCIL क्या है यह है Dedicated Fright Corridor Corporation of India Limited इसका मतलब होता है और यह इसमें वैकेंसी है गेट मैन और पॉइंट मैन के लिए इसमें जो सैलरी रेंज है वह 15,000 से 21,720 क्यास पास qualification metric pass चाहिए और initial posting इसमें जो गेट मैन की जो बैकेंसी जो जगा होगा वह रूमा और सुजातपूर section के बीच होगा जानकारी के लिए बता दें रूमा और सुजातपूर के बीच की जो दूरी है वह 131 किलोमेटर है और यह एरिया उत्तरप्रदेश में पढ़ता है रूमा कानपूर के नजदिक है और सुजातपूर कौसंबे डिश्टिक में पढ़ता है और यह बीच में दोनों के बीच का डिस्टैंस 131 किलोमेटर है आए नक्से की मार्ध्यम से समस्ते है और यह कानपूर और रूमा के बीच में यहाँ पे जॉब लोकेशन होगा भुद्पूर उसैनिकों के लिए और इसमें भुद्पूर उसैनिक अगर इचुक है तो इसमें नमबर वेकेंसी की बात की जाया तो इसमें 36 है एज रेंज इसमें 55 साल तक अपलाई कर सकते हैं लास्ट डेट बीच जून 2022 है कैसे अपलाई करना है हम वीडियो के लास्ट में इसकी बारे में जैनकारी देंगे या डारेक्टली सोल्जर बोर्ट से हमें अपने नाम को बिजवाना है क्या इसका प्रोसेस रहेगा हम लास्ट में वीडियो के अंतिम में इसके बारे में चर्चा करेंगे नेश्ट जो डीजियार के तरफ से वैकेंसी आया है वह या है स्टाफ सेलेक्शन के तरफ से है और अज पर पर्ट टाइम है अंसकालिक है सेलरी इसमें बात की जाए तो 1100 पर डे और नेम आफ पोस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर की वालिफिकेशन इसमें एंप्लोजर में दिया हुआ है यानि एंप्लोजर हम अभी देखेंगे इसमें एक्सपिरियन्स डेटर एंट्री में एक्सपिरियन्स होना चाहिए और प्लेस ऑफ इनिशिल पोस्टिंग डेली ही रहेगा नमबर ओक एकेंसी इसमें 10 है 20 जून 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं आई एंप्लोजर पढ़ते हैं जॉब फंक्शन इसमें देखा जाए तो इसमें जो जॉब फंक्शन होगा basically इसमें document verification करना होगा जो candidates SSC में qualified हो जाते हैं और last phase उनका document verification का होता अए तो वही document verification और के data entry करना है इसके बाद इसमें बाकी eligibility देखते हैं क्या रहेगा तो ये part time जॉब रहेगा online और work experience चाहिए data entry में good experience चाहिए इसमें experience चाहिए यानी computer operate होना करने आना चाहिए location of job new Delhi है salary 1100 per day और job function यहां लिखा हुआ है देख सकते हैं document verification करना है और data entry वाला का है next vacancy है staff selection commission के तरफ से और यह है document checker का job role लगभब data entry operator जी सही है बट इसमें SSE candidates हैं उनका documents verification में एहम रोल रहेगा और इसमें document check करना होता है number of vacancy इसमें 10 है और लास्ट डीजून 2022 सेम इसमें enclosure में भी सेम वही है जो data entry operator का था job role सेम है और salary इसमें सेम 1100 per day और job function भी वही है document verification का इसमें जो level रहेगा यह mode of document verification online mode में है यानि computer operate करना आना चाहिए next vacancy है staff selection commission यानि SSE के तरफ से और post का नाम है inspecting officer का और इसमें essential है एक्स सर्विसमेन गाश्टेड ओफिसर रैंक यह जेश्यू रैंक और officer rank इसमें apply कर सकते हैं place of initial posting यानि job location रहेगा डिल्ली या NCR और number of vacancies इसमें है 50 लास्टेट है to forward names फ्रॉम जीला सैनिक बोर्ड और राजशैनिक बोर्ड बीजून दोहजर पाइस और last vacancy हमारा है DGR के तरफ से local loss prevention auditor के लिए और level of post है supervisor and deputy manager का employer है कहां करना job यह है veteran watch safeguard private limited के लिए और इसमें essential चाहिए JCO from air force navy army से JCO rank के अधिकारी चाहिए place of initial posting NCR greater noida noida और गुरदाओं रहेगा age इसमें up to 58 years चाहिए और number of vacancies इसमें है 60 travel requirements जो होगा वहां विदिन NCR होगा last date इसमें भी 20 जून 2022 तो यह था DGR के द्वारा vacancy अब सवाल यह है कि इसको apply कैसे करेंगे तो सबसे पहले हम यह willingness format देखेंगे यह willingness format भी हमारे telegram के link में आपको इसका format में जाएगा वहां से आप download करके इसको फिल्ट कर लें और अपने soldier board में जाके इसे deposit करा दें लार्ज देट से पहते हैं इसे फिल्ट करने के लिए यहां आपने जिलासायनिक बोड या राजसायनिक बोड का नाम लिखना है नेम आफ पोस्त नेम आफ और और बाकी यह यह था कुरी वेकेंसी और इसके डॉक्मेंट आपलाई करने का तरीका अलग-अलग वेकेंसी पूरा हमने डिटेल से जाना और समझाएं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जयेग